एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में, जहां सपने और कहानियों की धूप छाई रहती थी। यह गांव एक आधुनिक जमाने में होने के बावजूद अपनी परंपराएं और रीति रिवाजों को महसूस कराता था। गांव में एक सुंदर जोड़ा रहता था, अर्जुन और सीता। वे न तो धनवान थे और न ही बड़े परिश्रमी, लेकिन उनमें प्यार और समर्पण की भावना थी। उनकी दिनचर्या में एक और रूप था, वो भूतनी को मानते थे। एक दिन गांव में एक विदेशी यात्री आया, जो भूतनी और आत्मा को देखने का दावा कर रहा था। गांव वाले उत्साहित हो उठे और अर्जुन सीता भी ने इसे देखने का निर्णय किया। यात्री ने अपने विशेष तंत्रों का प्रदर्शन करते हुए कहा, भूतनी और आत्मा तुम्हारे बीच में हैं। मैं उन्हें तुम्हारे सामने बुला सकता हूं, लेकिन सावधान रहो, क्योंकि इससे बड़ा संघर्ष हो सकता है। अर्जुन और सीता ने सहमति दी और रात के समय समागम की तैयारी करने लगे। जब रात आई, गांव का माहौल अजीब सा हो गया। यात्री ने एक विशेष मंत्र का उच्चारण करते हुए अचानक कुछ अजीब सी आवाजें उत्पन्न की। गांव वाले घबरा गए, लेकिन अर्जुन और सीता ने अपनी भूतनी में विश्वास रखा। एक अद्भुत प्रकार से भूतनी की आवाजें आती रहीं और उन्होंने यह देखा कि एक पुराने व्यक्ति की आत्मा उनके सामने है। भूतनी ने अर्जुन और सीता को आशीर्वाद दिया और कहा, तुम्हारा प्यार और समर्पण एक दूसरे में है, इसलिए तुम दोनों हमेशा सुख शांति में रहोगे। यात्री ने भी आत्मा को शांति मिलने के बाद गांव छोड़ा, लेकिन गांव वालों के दिल में एक नया विश्वास था, प्यार और समर्पण ही वास्तविक आत्मा का स्रोत हैं। इसके बाद अर्जुन और सीता ने अपने जीवन को और भी साझा करने का निर्णय किया और गांव में एक सशक्त और सुखी जीवन बिताने लगे। भूतनी की कहानी ने उन्हें यह सिखाई कि वास्तविक धन और धा का स्रोत प्यार और समर्पण है, जो जीवन को सुंदर बनाए रखते हैं। अर्जुन और सीता ने अपने दिलों की बातें साझा करके एक दूसरे को समझा और समर्थन किया। उनकी जीवन यात्रा में कई मुश्किलें आईं, लेकिन उन्होंने साथ मिलकर हर समस्या का सामना किया। वे जानते थे कि उनकी ताकत उनके एक दूसरे के साथीपन में छिपी हुई है। एक दिन जब उन्होंने गांव की सेवा करते हुए एक बड़े कार्यक्रम में भाग लिया, वहां एक बूट बिक्री में भूतनी दिखाई दी। भूतनी ने एक कहानी सुनाई कि वह भूतनी नहीं थी, बल्कि एक पुरानी आत्मा थी जो अपनी आशीर्वाद से लोगों को सहारा देने का कारण बन गई थी।
अर्जुन और सीता ने उससे मिलकर जाना कि उनकी भूतनी ने उन्हें एक दूसरे के साथ जीवन में मजबूती और सहयोग की महत्वपूर्णता सिखाई थी। उन्होंने आत्मा के माध्यम से समझाया कि धन और सामूहिक सुख की प्राप्ति के लिए प्रेम और समर्पण में ही सच्चा ऐतिहासिक सफलता है। इस अनुभव से उनका आत्मविश्वास और समर्थन बढ़ा और वे गांव वालों के बीच एक उदाहरण स्थापित कर गए कि सहानुभूति, समर्थन और साझेदारी से ही जीवन को समृद्धि और सुख की दिशा मिलती है। उनका साझा जीवन अब गांव के लोगों के लिए प्रेरणा स्रोत बन गया था। वे समृद्धि, समर्पण और सामूहिक सहयोग के मूल्यों को बढ़ावा देने के लिए सक्रिय रूप से काम कर रहे थे। एक दिन गांव में एक और बड़ा परिवर्तन हुआ, एक स्कूल की स्थापना हुई। अर्जुन और सीता ने इसे एक सामूहिक परियोजना के रूप में शुरू किया और गांव के बच्चों को शिक्षा के लिए एक स्थान प्रदान किया। इस स्कूल ने गांव की जनसंख्या में सुधार किया और लोगों को नए दृष्टिकोण और जागरूकता प्रदान की। अर्जुन और सीता का यह योजना गांव को न केवल शिक्षा बल्कि सामूहिक विकास में भी सहायक बना दी। इसके बाद वे नेतृत्व और सामूहिक सेवा के क्षेत्र में अग्रणी बन गए और अपने परिवार और समाज को बेहतर बनाने के लिए काम करते रहे। उनका यह उदाहरण दिखाता है कि सच्चा साझेदारी, समर्पण और सेवा से ही हम अच्छे समाज की दिशा में कदम बढ़ा सकते हैं। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि जीवन की सबसे महत्वपूर्ण चीजें प्यार, समर्पण और सहायता हैं, जो हमें अच्छे और संतुलित जीवन की दिशा में मदद करती हैं। यह कहानी हमें एक सकारात्मक और सामूहिक दृष्टिकोण को बनाए रखने की महत्वपूर्णता याद दिलाती है।